Hello guys, welcome back to my YouTube channel Iqbal Alam. आज मैं coreldraw में manipulation कैसे करते हैं आज वो यहाँ पे हम सीखेंगे। एक चिकन से वो बच्चा बाहर आते हुए और लाइट बल्ब से हम इसको एक कनेक्टिविटी दिखाएंगे जो manipulate करते हैं, जो ज़्यादातर photoshop में करते हैं। हम यहाँ पे आज coreldraw में भी करके सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ये दोनों इमेज मैंने गूगल से लिया है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये एक ट्रांसपेरेंट बल्ब यहाँ पे मैंने सर्च किया और यहाँ पे चिकन ऑन एग, मैंने ये दोनों गूगल से लिया है। और ये मैं दोनों को manipulate करना है, तो ये कैसे हम लोग manipulate करेंगे वो आज यहाँ पे हम लोग देखते हैं। फर्स्ट ये बल्ब को मैं यहाँ पे सेंटर में मैं लेकर आता हूँ। ये इसके नीचे का जो बॉर्डर आ रहा है वो मैं क्रॉप कर दूंगा। यहाँ पर क्रॉप टूल लेना है आपको, बल्ब को ही रख लेना है, आपको इंटरप्रेस करना है। तो ये बल्ब क्रॉप हो गया। अभी सेम इसके साइज का जो आपका चिकन है वो होना चाहिए। सबसे पहले इसको शिफ्ट से सब पेज आप कर लें ताकि आपको दिखाई दे। मैं ये ऊपर की तरफ कर लिया हूँ और यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी में आना है। यहाँ पे आपको क्या कर देना है, मल्टीप्लाई करना है ताकि वो अंदर की पार्ट भी दिखते रहे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा कॉर्नर से, आप जब भी याद रखें जब भी, भी इसको छोटा करना तो आप कॉर्नर से करना। और ये बल्ब के साइज में थोड़ा सा आकार में कर लेना है आपको, थोड़ा सा एरो से अप डाउन कर लेना है। और अभी मैं ये इसको क्या करूँगा कि मैं एक लाइन खींचता हूँ। यहाँ पे मैं एक लाइन खींचता हूँ, ये लाइन मैंने खींचा है, थोड़ा बड़ा मैं करके ये रखता हूँ। अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि इस बल्ब को यहाँ से मैं क्रॉप कर लूँगा। ये शिफ्ट के साथ सिलेक्ट करना और यहाँ पे ट्रिम कर देना है। सेम प्लेस पे ये आपको क्या करना है, इधर से रखना है और ये शिफ्ट के साथ ये चिकन वाले को पकड़ना है और इसको क्रॉप कर देना है। तो मैंने दोनों तरह से मैंने क्रॉप कर दिया है। तो अभी फ़िलहाल मैं ये क्या कर रहा हूँ, ये इन टू एंड में कर दे रहा हूँ इधर, और ये इन टू एंड में कर दे रहा हूँ इधर। आ, फिलहाल ये मैं ऊपर की तरफ कर देता हूँ एक, और एक सेम कंट्रोल के साथ राइट क्लिक करके कॉपी कर देना है डाउन की तरफ। तो अभी ये दोनों को थोड़ा मैं नीचे ले लेता हूँ, सॉरी ये अभी मैं मुझे ना एक बैकग्राउंड में color देना है। तो मैं अगर मान लीजिए ऊपर का मैं लाइट ये color दे रहा हूँ या फिर दूसरा पीछे वाले में मैं ऑरेंज देता हूँ। दोनों को पकड़ना है और ये राइट क्लिक करके आपको यहाँ आउटलाइन हटा देना है, transparency tool में जाना है आपको, यहाँ पे सेम आना है, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन कर देना। मल्टीप्लिकेशन जैसे ही करते हैं आपको ये दोनों तरफ से दिखाई देना शुरू हो जाता है। तो अब थोड़ा सा इसका भी ट्रांसपेरेंसी और थोड़ा कम करना चाहते हैं ताकि ये ज़्यादा डार्क है, तो ये आप थोड़ा कम कर लें। मैंने ये थोड़ा कम किया है। अभी मैं चाहता हूँ इसके पीछे का थोड़ा सा जो है ना वो ग्रेडियंट टाइप का है, तो मैं क्या करूँगा कि एक बड़ा सा रेक्टेंगल लूँगा जो इन लोग के शेप में रहेगा, ठीक है। और जी फॉर ग्रेडियंट फील करना, जी मैं यहाँ पे सेलेक्ट किया हूँ, यहाँ पे मैं ले लिया हूँ। और यहाँ पे जो है रेडियल जो है एलिप्स फाउंटेन फील कर देना आपको। और ये जो बाहर का जो ब्लैक है, ये ब्लैक को थोड़ा सा कोई अलग कलर करना चाहते हैं तो आप अलग कलर कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चूज कर ले रहा हूँ ये, या थोड़ा और ब्लूइश में कर लेता हूँ, ठीक है। और ये मैं इसका भी आउटलाइन हटा दे रहा हूँ, ये मैं हटा दिया हूँ। और यहाँ transparency tool में आता हूँ और मैं ये थोड़ा सा यहाँ पे ओवरले करता हूँ। तो ओवरले करते हैं तो यहाँ पे तो बैकग्राउंड थोड़ा सा लाइटर है अंदर का, तो वो थोड़ा कम दिखता है। तो यहाँ पे ओवरले के जगह पे थोड़ा और भी मैं एक दो चूज कर लेता हूँ। सॉफ्ट लाइट तो नहीं दिख रहा है। अभी यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करते हैं, तो मल्टीप्लीकेशन जैसे ही करते हैं तो अब मेरा दोनों तरफ का जो है ना ऐसे लग रहा है कि लाइट का जो बल्ब है वो उसका रोशनी आ रहा है और उसके ये से ये चिकन बाहर निकल के आ रहा है। तो ये ये छोटे से तरीका है, आप manipulation में और कर सकते हो। manipulation में अभी जो और कुछ भी आप दिखाना चाहते हैं मैनिपुलेट करके दिखा सकते हो। मैं इसको थोड़ा सेंटर में ला करके आपको दिखाता हूँ, शिफ्ट और ये एफ नाइन से बड़ा कर देना। तो ये एक्चुअली manipulation का आइडिया है जो आ, हम लोग बल्ब के साथ ऐसा लग रहा है कि वो अंडे से बाहर आना आना आ रहा है। तो ये एक छोटी-छोटी चीज़ें आप अपने डिजाइन में आप कर सकते हैं। सो गाइज आज ही मेरा छोटा सा manipulation का तरीका था। मैं और भी आ, एक नए नए अच्छे आइडियाज़ मैं बताऊंगा कि मैनिपुलेट कैसे करते हैं। थोड़ा लॉन्ग वीडियो रहेगा, कोई बात नहीं, मैं बताऊंगा। आपको अच्छे लगे तो आप जरूर देखिएगा और अपने शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ। तो गाइज मैं नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ कुछ नए आइडियाज़ के साथ, कुछ नए एक्सपेरिमेंट के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, जय हिंद।